आगे बढ़ते हैं। इस वक्त की एक ब्रेकिंग न्यूज आ रही है, बड़ी खबर है। Arvind Kejriwal ने tweet किया है, twitter पर उन्होंने यह लिखा है कि क्या Swami Agnivesh ने सबूत दिया है। आपको याद होगा India News के editor in chief Deepak Chaurasia के साथ एक्सक्लूसिव बातचीत हुई थी Swami Agnivesh की। Swami Agnivesh ने यह कहा था कि Arvind Kejriwal Anna Hazare का बलिदान चाहते थे। Arvind Kejriwal ये चाहते थे कि उनका बलिदान हो जाए और उससे उनका आंदोलन और ज्यादा आगे बढ़े और भी ज्यादा ग्रेविटी के साथ आगे बढ़े। और मेरे साथ मौजूद हैं इस वक्त मेरे वरिष्ठ सहयोगी political editor Manish Awasthi phone line पर लाइव। मनीष जी, इस twitter का पूरा मजमून एक बार हमारे दर्शकों को बताइए।
देखिए, जो अरविंद कह रहे हैं राशिद, वो ये कह रहे हैं कि अन्ना पे 100 जिंदगियां कुर्बान। अब सवाल ये उठता है कि ये हम नहीं कह रहे, India News नहीं कह रहा, India News पर खुलासे हो रहे हैं और खुलासे कौन कर रहा है? भैयू जी महाराज कर रहे हैं, जो कि एक अहम कड़ी के रूप में अन्ना और सरकार के बीच में काम कर रहे थे, अहम भूमिका निभा रहे थे। खुलासे कौन कर रहा है? Swami Agnivesh कर रहे हैं कि हाँ, अगर अन्ना का बलिदान होता तो ये क्रांति का स्वरूप और बड़ा होता। तो इन सारी बातों से जब अपने आप को घिरते पा रहे हैं Arvind Kejriwal, तब जाकर अगर वो ये कहते हैं कि अन्ना के नाम पर 100 जिंदगियां कुर्बान, तो आखिर अब इन्हें ये कहने की इतने दिनों बाद क्यों सूझी, क्यों इन्होंने tweet किया, ये सारे सवाल अब खड़े करता है। और जहां तक अरविंद अगर बात करते हैं कि सबूत क्या है, तो सबूत अगर Swami Agnivesh खुद कह रहे हैं तो इससे बड़ा सबूत और क्या हो सकता है।
और मनीष, न सिर्फ Swami Agnivesh कह रहे हैं बल्कि भैयू जी महाराज भी कह रहे हैं। एक इसके अलावा खुद Anna Hazare ने India News से बातचीत करके ये कहा है कि महत्वाकांक्षी हो चले थे Arvind Kejriwal, महत्वाकांक्षी हो चले थे कई लोग। बाबा रामदेव ने भी यही बात कही है। आखिरकार कितने सवालों के जवाब, और जो जवाब दिया है, आपको लगता नहीं कि जो tweet किया है Arvind Kejriwal ने उसमें इमोशन ज्यादा है, रैशनल्स कम है, यानी कि भावनात्मक तरीके का यह tweet है लेकिन इसमें कहीं कोई तर्क नजर नहीं आता।
देखिए, इस पूरे मुद्दे पे मुझे जो दिखाई देता है राशिद, वो ये दिखाई देता है कि ये tweet में ट्विस्ट है।
हाँ।
इन सारी चीजों को लेकर जो पिछले दिनों लगातार India News पर इस सारे आंदोलन से जुड़े हुए सच सामने आ रहे थे, उससे तिलमिलाए Kejriwal ने जो जिस तरीके से बयानबाजी की और जो उनकी तिलमिलाहट उनके चेहरे पे और उनके वक्तव्यों में दिखी, उसके बाद आज इस तरह का tweet ये साफ बताता है कि Kejriwal समझ गए हैं कि वो चारों तरफ से घिर चुके हैं और उनके पास इससे बचने का या उनके पास खुद अपने आप को बेगुनाह साबित करने का ऐसा कोई सबूत नहीं जिसके तहत वो इस तरह से भावनात्मक अपील कर रहे हैं। इसे इमोशनल tweet ट्विस्ट करने के लिए मुझे दिखाई देता है।
एक इमोशनल tweet ट्विस्ट करने के लिए अभी अभी अगर हमारे दर्शक हमारे साथ जुड़े हों उनकी जानकारी के लिए बता दें, अगर अभी अभी आपने ट्यून इन किया हो, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं, Arvind Kejriwal ने एक tweet किया है। Arvind Kejriwal ने tweet में यह लिखा है कि Swami Agnivesh ने जो भी आरोप लगाए हैं मेरे ऊपर, Swami Agnivesh ने आरोप क्या लगाए थे, सबसे पहले चलिए आपको हम ये सुनाते हैं।
जब वो बैठने वाले थे शुरू में जंतर मंतर पर, तब मैंने अरविंद से कहा कि भाई अन्ना को आप आमरण अनशन पे क्यों बैठा रहे हैं, ये तो गलत है। एक बुजुर्ग आदमी है और देश में एक अच्छी छवि का नेता है, और कल को कुछ हो गया, क्योंकि सरकार क्या परवाह करेगी, बैठे रहो अनशन। उस समय हमें किसी को उम्मीद नहीं थी कि इतनी जनता, नौजवान उमड़ घुमड़ जाएंगे और सारा मीडिया उसको इतना महत्व देगा। तो शुरुआत की बात है। तो उन्होंने कहा नहीं, अच्छा रहेगा और यदि उनका बलिदान हो जाता है तो इसी से क्रांति आएगी। मैंने कहा ये तो।
मेरे सहयोगी मनीष अवस्थी मेरे साथ न्यूज रूम से लाइव मौजूद हैं। मनीष, आपको लगता है क्या कि इन तमाम खुलासों के बाद जो एक राजनीतिक महत्वाकांक्षा थी Arvind Kejriwal की, वो राजनीतिक महत्वाकांक्षा की जो जमीन है, राजनीतिक महत्वाकांक्षा की जो बुनियाद है, जब Arvind Kejriwal को लगा कि अब हिलती हुई नजर आ रही है, उसके बाद ही ये इमोशनल tweet उन्होंने जारी किया?
देखिए, जिस तरीके से महत्वाकांक्षा को लेकर बात हो रही है और अरविंद और उनकी टीम पर जो इन सारे लोगों ने सिलेवार एक एक कर सारे खुलासे किए हैं, उससे ये साफ दिखता है कि सब्जेक्ट फीका पड़ गया था और ऑब्जेक्ट यानी कि ऑब्जेक्टिव जो था इस लॉन्चिंग पैड के जरिए अपने आप की महत्वाकांक्षा को पूरा करना या उसके नजदीक पहुंचना, यही एक वजह थी जिसके कारण Arvind Kejriwal ऐसा लगता है इन सारे खुलासों को देखकर कि वो अन्ना से जुड़े थे।
लेकिन मनीष, क्या Arvind Kejriwal जैसों से ये नहीं पूछना चाहिए कि आप सबूत मांगते हैं Swami Agnivesh से, आप सबूत मांगते हैं भैयू जी महाराज से, आप सबूत मांगते हैं खुद बाबा रामदेव से, शायद कल को आप ये भी सबूत मांगे कि Anna Hazare को क्यों लगता है कि मैं राजनीतिक महत्वाकांक्षा का शिकार था।
अगर
सबूत मांगने से पहले क्या खुद उन्हें यह नहीं कहना चाहिए कि हाँ मेरे पास यह सबूत है कि मेरी राजनीतिक कोई महत्वाकांक्षा नहीं रही? क्या मेरे पास वो उन्हें नहीं कहना चाहिए कि हाँ मेरे पास यह सबूत है कि मैंने इस तरीके का कोई बयान जारी नहीं किया? सबूत मांगने से पहले खुद अपना सबूत उन्हें आगे नहीं लाना चाहिए?
देखिए, जो हो रहा है इन खुलासों के बाद तिलमिलाए Arvind Kejriwal अब बहुत व्यक्तिगत रूप से आरोपों के घेरे में जा रहे हैं।
हाँ।
वो इतने ज्यादा व्यक्तिगत आरोप कर रहे हैं, बात हो रही है आंदोलन की, वो किसी निजी जीवन में ताकने झांकने की कोशिश कर रहे हैं।
हाँ।
वो बात कर रहे हैं, जो लोग खुलासे कर रहे हैं वो बात कर रहे हैं उनके निजी जीवन की। आपको अगर बात करनी और आप इतने संजीदा हैं इस आंदोलन को लेकर, तो आप आंदोलन से जुड़े हुए जो खुलासे हो रहे हैं उस पर अपनी सफाई दीजिए, ना कि किसी पे व्यक्तिगत आरोप लगाए आप।
क्या इसका मतलब, अगर व्यक्तिगत आरोप लगाने का मतलब क्या ये समझे, क्या देश ये समझे, क्या हिंदुस्तान ये समझे कि ये सोच और विचारों का दिवालियापन है?
देखिए, क्या समझे, ये तो सीइंग is believing, television ही नाम ही इसका है जिसमें ऑडियो भी है और वीडियो भी है। तो जनता भी बहुत होशियार है, जनता भी जानती है कि इस तरह से आप क्या कह रहे हैं, क्या सुना रहे हैं, क्या बोल रहे हैं, ये जनता भी जानती है, क्योंकि ये पब्लिक है, सब जानती है।
दरअसल Arvind Kejriwal एक IRS officer हुआ करते थे, उसके बाद उन्होंने अपनी नौकरी छोड़ी, उसके बाद अपना एनजीओ चलाया, एनजीओ चलाने के बाद Anna Hazare को एक पोस्टर, ये हम नहीं कह रहे बल्कि ये तमाम लोगों का ये आरोप है जो उनके साथी रहे हैं, उनके करीबी रहे हैं, चाहे वो भैयू जी महाराज हो, चाहे वो Swami Agnivesh हो, चाहे बाबा रामदेव हो, या फिर चाहे खुद Anna Hazare हो। आज Arvind Kejriwal ये कहते हैं कि Anna Hazare पर ऐसी सैकड़ों जिंदगियां कुर्बान, लेकिन भैयू जी महाराज का जवाब उनके पास क्या है? भैयू जी महाराज के अलावा Swami Agnivesh का क्या जवाब उनके पास है? Swami Agnivesh ने यहां तक भी कहा कि मैंने Arvind Kejriwal से कहा कि Anna Hazare बूढ़े हैं, बुजुर्ग हैं, इस तरह से अगर अनशन करेंगे, अगर इस तरह से अनशन पर बैठेंगे, उनकी जिंदगी के लिए खतरा, उनके जीवन के लिए खतरा है, लेकिन उसके बावजूद भी आप लोग क्यों उनकी जान से खिलवाड़ कर रहे हैं? तो इस पर अरविंद के ये बात अग्निवेश ने कही है, India News से एक्सक्लूसिव ये बात कही है। तो इस पर Arvind Kejriwal का ये कहना था, बलिदान होगा अगर Anna Hazare की जान चली जाती है, और ये बलिदान जो है वो देश याद रखेगा और आंदोलन को इससे तेजी मिलेगी, ये कहना था Arvind Kejriwal का। वो एक अलग बात है मंशा क्या थी, लेकिन India News उनकी तमाम टीम से कहता है अपनी बात आगे रखने के लिए, अपनी बात कहने के लिए आप आगे तो आइए, खुला मंच है India News का, आप अपनी बात रखिए, हम उन्हें भी बुलाएं। जी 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 मनीष,
राशिद, मेरा ये कहना है, India News मंच तो दे रहा है, लेकिन आप आंदोलन पे अपनी सफाई दीजिए, ना कि जो लोग खुलासे कर रहे हैं उन पर आप व्यक्तिगत होकर उनके निजी जीवन में ताकने झांकने की कोशिश करें।
बिल्कुल सही बात है, और लॉजिक के साथ आइए आप। लॉजिक का मतलब होता है तर्क, तर्क का मतलब यह होता है ऐसी कसौटी जिस पर रख करके, चाहे कोई भी हो, XYZ कोई भी हो, जिस पर रख करके देश आपको तौल सके, जिस पर लिटमस टेस्ट देने के लिए आप पास या फेल होंगे, इसका फैसला या इसे सर्टिफाई Arvind Kejriwal खुद नहीं करेंगे, बल्कि इसका सर्टिफिकेशन देश देता है। और जैसा कि मनीष भी कह रहे थे, पब्लिक है, सब जानती है। मनीष, बहुत शुक्रिया आपका इस तमाम बातचीत के लिए।